हलो फ्रेंड्स वैलकम टू अवर योटूब चैनल रोबिन फैशन डिजैने फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हैवी साइज ब्लाउज की बिल्कुल सही और आसान तरीके से कैसे कटिंग की जाए तो फ्रेंड्स और साथी साथ मैं आपको ये भी बता द आज मैं आपको जो सिखा रहा है वह है हैवी साइज यानि बड़े साइज का ब्लाउज आपको कैसे काटना है फ्रेंड्स ये जो ब्लाउज है ये फोर डार्ट्स वाला ब्लाउज यानि बिल्कुल सिंपल ब्लाउज है बिना तीरे का बिना कटोरी का बेकुल सिंपल ब्ला बाजू की लंबाई 7 इंच है और बाजू की आगे से गोलाई वो है 17 इंच और पीछे से दोस्तों इसका जो गला है वो रखना है हमने 8 इंच तो सबसे पहले आपको क्या करना है इस प्रकार से ब्लाउज को बिछा लेना है यह देखिए यह जो कनेरी वाले हिस्से हैं यह जाये मैं यह बधिक्स होजाये आप सबसे पहले प्रकार से कपड़े को बिछा लेना है अपने हएं रहल्कहासा न口ली अख्वासा लेना है कि क्या में इस तरह से निशान लगा रहा हूं इस निशान का मतलब यह होता है कि यह जो मेरा निशान है इस निशान से जो एक्ष्टा जो कपड़ा यह तो अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा और अब इस जगह से हम लेंगे इसकी लंबाई जैसा कि मैंना आपको बता ही दिया लंबाई है 15 तो यह देखिए इस जगह से लंबाई लेंगे 15 की जगह हम सारी कटिंग करनी है अगर तो आपका अब जो बना रहे हो ब्लाव Erst Samil take the में गल्च इंट है यह फिर वाला आगला है यह बोर्ड घला तो आपको तीजां नहीं लेना होता है जितना किसी का होता है सपोच किसी कि अगला पांच इंच से बड़ा को पहनता है तो उसका सिंपल फार्मूला आपको यहां से लेना है शोल्टर वो लेना छे यह देखिए छे दुनी बारा यानिकी बारा इंच पर आपको शोल्टर लेना है और इस निशान को आपको बिल्कुल सीधा इस प्रकार से खेंच ले भी हो चाहिए साइज कोई भी हो चोटा है रहा है हाला कि हवी साइज है हमने तीरा निश का दो लिया छे इंच लिया और आर्म हो इसका लेंगे ऐ इस प्रकार से आदा इंच बढ़ाने के बाद इस निशान को सीधा आप खीच ले ये देखिए अब फ्रेंट्स बात करते ह है इसके जो है सीने का नाप सीना है इसका जो बोडी से जब मैंने नाप लिया है तो वह 48 अब इसको हम करेंगे फॉर में डिवाइड तो 48 का आदा बनता है 24 और 24 का बनता है 12 यह देखिए तो 12 पर आपको निशान लगा नहीं देखें यह बारा इंच पर मैंने निशान लगा दिया है तो फ्रेंट्स यह तो है फिक्स बोडी मेजरमेंट याने की बारा चोप 48 और लेकर एक चीज़ आपको पतायता हूं ब्लाउज किसी भी साइज का क्यो ना हो जब हम इसमें जो लूजिंग देते हैं तो इसमें हमें आदा इं तो 42 का आदा होता है 21 और 21 का आदा होता है साड़े दस तो साड़े दस पर निशान लगाएंगे इसके अलावा फ्रेंट्स जो बैक वाला पोर्शन होता है यहां पर हमें पीछे में प्लेट्स लगानी होती है तो प्लेट्स के लिए जो मारजन लेना है वो लेना हमें लग आएगी फिटिंग की वो इस निशान पर आएगी तो यहां पर तो फिटिंग की सलाई आ ही जाएगी लेकिन सलाई लगाने के बाद भी हमें फ्रेंट्स एक्स्टा मारजन चाहिए होता है तो एक्स्टा मारजन आप अपनी च्वाइस के अकोर्डिंग एक चाहू एक इंच र अब फ्रेंट्स से क्या होता है बहुत सारे मुझे कमेंट मिलते हैं और हमारे सब्सकाइबर्स हमारे वीवर्स मुझे से पूछते हैं कि सर हैवी साइज का जो ब्लाउज होता है अगर उसमें हम 6.5 इस प्रकार से आर्म हो लेंगे तो यह छोटा नहीं पड़ जाएगा तो से पहले आपको यहां पर एक एरो का निशान बनाना है यह देखी अब इसके बाद यहां से जो दूरी रखनी आपको फ्रेंट्स वो रखनी 1.5 इंच साइज कोई भी हो उसमें 1.5 इंच का यहां से गुलाई दी जाती है अब यह गुलाई आपको देनी कैसे यहां से देख करता हूं कटिंग करते हैं मैं अपको हल्का सा यहां से डाउन और लेना है और आप देख सकते हो फ्रेंट्स इस प्रकार से जो बैक वाला पॉर्ड़्चन है इसमें मैंने मार्किंग कर ली है आपकी जानगा के लिए बता जाता हूं 40 इंच है जो इसका जो वोड़ी का के बाद जो संख्यां पर आप तो होती है 48 प्लस दो हो गए 50 50 का आदा होता है 25 और 25 का आदा बनता है साड़े बारा है तो यह आप देख सकते हैं से साड़े बारा इंच यह मैंने निशान लगाया कमर में कभी भी लूजिंग नहीं दी जाती कमर है इसके दोस्तों 42 कि तो 42 का अगर आप एक चुथाई करते हो तो बनता है साड़े दस यह दिके साड़े दस पर मैंने निशान लगाया और इसमें डेड़ इंच मेंने लिया मार्जन वह है प्लेट के लिए अब फ्रेंड्स मैं इसकी करूंगा कटिंग और कटिंग करने के बाद देखें इसका अगला पोसिजर क्या होता है पहले करके मैं आपको दिखा देचा हूं कि तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बैक वाले पोश्चन की मैंने कटिंग कर ली है अब इस बैक वाले पोश्चन को आपने इसी प्रकार से उठा लेना है और इसको रखना है इसके सामने बिल्गूल इस प्रकार से देखेंगे और इसको कितनी दूरी पररकरन है तो पिल अफ्रेंड़ी देख लाए है यहां से आपको इसने देखी अगर ellerवाला इस depends पर आपको इसको स्था निशान लगाने ताक्रेशन sih कोही Sense लिए रहे यह कि मिन्मों गर आहल दो यह पयोगी को इसको रहना है बिलुकुल इसके स्क्ड़ सामने यह देखिने रख लिया है यानिकी कि जो में इसके 잡क काट तें के की पया किन बिना कटोरी का बिल्कुल सिंपल फो डाट का यह बलाउज है और हैवी साइज बलाउज है फेंड्स करना कुछ नहीं बिल्कुल इस पर कास से शक्षिक रख लिया अब इसमें आपको जो चेंजेत करने सिर्फ दो जगए चेंजर करने यह देखिए यहां से बिल्कुर ब्रालबर कलिगद्णों होगी में साथ कि साथ यह देखिए इधर से ब्राबर कर्टिंग होगी इधर से ब्राबर होगी बिस आपको जो चेंजर करना तो यह 20 ही सग्ड मने इसको बढ़ा के लिया है कि इसको बढ़ाकर लिया इसका है इस तरफ गया उसके पीछे कारण नहीं है तो आदाँ इंच का मार्च बढ़ा बाज लिया ले कि बिल्कुल बराबर आ जाए तो बढ़ा लिया और बस आपको इसके उपर की कर लेनी है कटिंग तो फ्रेंडस आप देख सकते हो फ्रन्ट और बैक की मैंने कटिंग कर ली है अब इसमें क्या करना हमें हम पहले इसका जो बैक वाला पोर्शन उसको टाते हैं और फ्रेंट्स ये देखियी ये डे को पोर्शन है और इसमें ये जो मैंने नीचे कट लगाया था इस कट का मतलब है कि नीचे से इतना ही है फोल्ड हो जाएगा और अब इसमें पीछे से गले की कटिंग करते हैं गला पीछे से आठ इंच है तो आठ की जिगे हम लेंगे इसमें साड़े आठ क्योंकि आदा ही चूप पचला जागा मार्जन में यह दिखिए आठ अपनी चॉइस के अकोर्डिंग कम ज्यादा कर सकते हो धाइंच भी रख सकते हो किसे को ज्यादा गला चोड़ा पैनना हो तो इसमें आप तीन इंच भी कर सकते हूँ बेगो सिंपल गोल गला यह देखिए मैं इसकी कटिंग कर रहा हूँ आप इसमें जो भैक पॉर्षे ऐट है इसमें हम लगाएंगे प्लेटजिका के निशान तो यह देखिए यह हं से हमें उज्ख चार इंच और उपपर से देखिए फैंट्स यहां से जो एक ब्लाउज होता है एक मीडम साइज का जो ब्लाउज होता है उसमें जो हम यह दूरी लेते हैं प्लेट लगाने के लिए वह लेते हैं दस साधे दस इंच लेकिन अगर आपको हैवी साइज का बना रहे हो तो यह द प्लेट आप लगेगी वह लगेगी कम्प्लेट जो हमने डेड़ इंच जो मार्जन लिया था पीछे की तरफ उसमें हम कवर कर लेंगे यह देखिए तो इस परकार से फैंट्स आप देख सकते हो यह लगबग डेड़ इंच का मार्जन है हमाई प्लेट में लग जाएगा तो यह तो है इसका बैक पोर्शन अब फ्रेंट उठाता हूं मैं फ्रेंट वाला पार्ट फ्रेंट वाला पार्ट यह वाला है अब इसमें जो हमने जो चेंज करना है यह देखिए यहां से आपको हलकी सी इस परकार से मार्किंग करनी है यानि कि जो फ्रेंट आर्म होले उ आगे का जो गला है वो हम रखेंगे इसका 7 इंच तो यह देखिए 7 की जगे हमको लेना होगा 7.5 इंच क्योंकि आदा इंच उपर मार्जन में चला जाएगा गले में हमेशा चोईस आपके कस्टमर की चलती है पौने तीन इंच यहां से लोगा मैं फ्रेंड्स क्योंकि हर किस किसी को गला बड़ा पैनना है तो किसी को छोटा पैनना है किसी को गला चोड़ा पैनना होता है तो किसी को मीडियम साइज का गला पैनना होता है यह बिल्कुर मीडियम साइज के गले की मैं कटिंग करी है पौने तीन इंच मैंने इसके चुड़ाई रखी है और गले की अगर थोड़ा कम साइज का होता तो इसमें में 7.5 के गए 7 इंच पे निशान लगाता अब यहां से आगे से गले की में गुलाई कर दूँगा अब फ्रेंट्स वही बात आगई इसमें प्लेट्स की यहां से आपको दूरी लेनी है वो लेनी है इस साड़े 11 इंच पे यह की इस निशान लगाया है इधर से दूरी रखेंगे आप 4 इंच रख सकते हो सवा चार भी रख सकते हो आद आप सवा इंच से कोई फर्गनी पड़ने वाला यह देखी मैंने यहां से दूरी लिए वह लगबग सवा चार के करीब ली है और इस निशान को दल्बगू सीधा खंचना है आपको में जो plates होती है फ्रेंड वो यही वाली होती है इसमें जो हमने margin लेना है वो लेना है लगभग देर इंच का अब इस plate के अधार पर ही बाकी जाओ सारी इस plate से आपकी को लग जाएंगी नीचे से पहले इसमें इस प्रकार से मार्क कर लें क्योंकि हमें अंदाजा रहेगा कि नीचे से इतना यह फोल्ड होगा अब इस प्लेट के सामने फ्रेंट्स यहां से देखिए लगबग दो इंच आपको एक निशान लगाना है और इसी प्रकार से इस प् इस प्लेट से यहां से आपको लेनी है दो इंच उपर यहां से फोल्ड होगा यहां से दो इंच उपर आपको इस प्रकार से इस प्लेट को आप उठाए इसको ये देखे इधर Mark कर दिया और एक Mark आपने इधर कर दिया तोटा चार प्रेट्स डलेंगे सामने वाले पार्ट में ये देखे अब ये जो मैंने निशान लगाएं इन निशान को आप इन Carrot के साथ मिला दें जो हमने इसने कट लगाएं यह देखें कि अधो यह देखिए यह का फ्रंट पोर्शन है यह स्का हो गया बैक पॉर्शन अब इसमें रहे गई है सिरफ बजु बाजु की कट इंग कैसे करनी है friends वह भी मैं आपको पता जता हूं पहले इनको देखिए आपको इस तरह से दिखा जता हूं front-back की जो cutting हो चुकी है अब मेरे पास जो कपड़ा बचा है friends यह देखिए इतना सारा कपड़ा मेरे पास यह बच चुका है अब इस बच्चों के कपड़े में से सबसे पहले तो इसको मैं सीधा कर दता हूँ, ये देखिए, और इसको रखता हूँ साइड में, ये देखिए कपड़ा ये में बबाए डबल है, तो फ्रेंड्स इस डबल कपड़े को सबसे पहले आपको इस प्रकार से फोर फोल्ड करन अब बात करते हैं इसकी बाजु की लमबाई की और चुडाई की ये दिखoton सबसे पहले आपको एक निशान लेना है सीदा और इस निशान से फ्रेंस आपको निशान लगाना है बाजु को लमबाई का यह जो एक्स्टा कपड़ा यह जो मैंने निशान लगाया है इसके पिछे कारण यह है कि कपड़ा अगर छोटा बड़ा हो तो उसको आप बिल्कुल बराबर कर सके यह देखें यह बद्धू को प्लोमगह शाजगे बाजु को यह निशान को सीदा खेचना आपको यह देखें कि आप प्रेंट्स ऊडरा आप ED yap यहां से आपको द्रिया कि लगाना है बाजू कैसे भी क्यों ना हो तीन इच डाउन ही इसमें मार्किंग हम लगाते हैं यह देखिए और बाजू की आगे से जो गुलाई यह फ्रेंट्स वह है सत्रा और सत्रा का आदा होता है साड़े आठ इंच साड़े आठ पर मैंने निशान लगा दिया यह देखें और फ्रें से इसमें गुलाई देनी है और यह तीन इंच वाज़ा निशान है किसमें लाकर आप को इस गोलाई को मिलाना एं अब फ्रेंट्स यहां तक तो इसमें लाकर मिला दोंगा लेकिन अब सवाल ये उठता है कि armhole जो है इसका formula क्या है कि किस हिसाब से आपके इस blouse के armhole से बिल्कु फिक्स आए फ्रेंट्स हैवी साइज blouse है आगे कपड़ा भी नहीं है तो इसमें पहले हम जोड़ेंगे आगे कपड़ा कपड़ा कैसे जोड़ेंगे ये देखिए इसको आपने इस पकार से ठीक है और आप इसको चाहें तो four-fold कर सकते है इस परकार से अगर four-fold नहीं करना तो आप इसमें क्या करें पहले दो बाजू की कटिंग का जो फार्मूला मैंने ओलरी वीडियो बना रखी है वैसे तो 48 का आदा करते हैं तो बनता है 24 और 24 का आदा करते हैं तो बनता है 12 अब दोस्तों यहां से आपको लेना एक चुथाई सीने का यानि 48 का आदा हो गया 24 24 का बारा और बारा जब आपका चोथा आए वाले निशान को आपको मिलाना इस निशान के साथ यह देखिए यानि कि फिटिंग की जो सिलाई है वो इस निशान पर आएगी और इसके अलावा आपको एक्ष्टा जो मारजन है वो तो रखना ही होता है अब मैं इसके करके आपको दिखाता हूं और फिर मैं आपको चोड काटा है तोटल हमने चार जोड की जूर्ट पड़ेगी फिलाल तो मैंने दो ही काट है और बाकी जोड़े फेंद्स आप इस कपड़े पर रुके अराम से इसकी कटिंग कर सकते हो यह देखिए यह नियुक है ना दो इंच फिटिंग अफिटे-शन्य निशन आई ब यह देखिए यहां से पकड़कर इसको देखें और बहुत ही अराम से आप देख सकते हो इस परकार से हमारा जो आपको बना रहे हो तो जो आपको मेने प्रोड़म आती है वो आती है आर्मोल की कटिंग में तो फैंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज सपोर्ट करें थैंक्यू वेरी मच्च